नमस्कार। आज एक दुखद समाचार मिला, बॉलीवुड का एक उभरता हुआ सितारा जिसका नाम था सुशांत सिंह राजपूत। डिप्रेशन में आकर अथवा किसी पारिवारिक कलह में आकर उसने सुसाइड कर ली, आत्महत्या कर ली। मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं, उस जैसे न जाने कितने हजारों, लाखों और करोड़ों नौजवान, उद्योगपति, बड़े-बड़े पद और प्रतिष्ठा की शोभा बढ़ाने वाले, ऐसे कितने लोग हैं जो इस अवसाद से ग्रसित हैं, इस डिप्रेशन के शिकार हैं। तो मैं आज उसका समाधान बताने आया हूं। दो प्रश्न हैं, आखिर डिप्रेशन होता क्यों है और नंबर दो, इसका उपचार क्या है। क्योंकि समाधान जब तक न हो, केवल कारण का पता लग जाए तो समाधान का भी पता चले। कार्य है तो कारण भी है। हमें कार्य तो पता है कि सुसाइड उसने कर ली, आत्महत्या कर ली, दो चार दिन टीवी पर उसका डिबेट चलेगा, शोक करेंगे, परिवार के लोग आंसू बहाकर भूल जाएंगे। किंतु वास्तव में ये एक बहुत घातक रोग है इस समय, वर्तमान समय में विशेष रूप से यंगस्टर, जो नौजवान पीढ़ी है, ये बच्चे बहुत तेजी से आगे बढ़ना चाहता है, सब कुछ शॉर्टकट से पाना चाहते हैं, धन, पद, प्रतिष्ठा, रुपया, पैसा, धन, दौलत, मान सम्मान, ग्लैमर, सब कुछ पाना चाहते हैं, लेकिन सब कुछ पाकर पचा नहीं पाते, अपने आप को जान नहीं पाते, अपने आप को साध नहीं पाते और बिखर जाते हैं एक दिन। यह तो निश्चित बात है कि ऊंचा पद, ग्लैमर, नेम एंड फेम यदि सब कुछ होता तो आज ये बच्चा असमय काल कवलित नहीं होता। बचपन में हम लोगों ने सुभाषितानी के रूप में एक श्लोक पढ़ा, जिसमें पढ़ाया गया, विद्या ददाति विनयम और विनया याति पात्रताम, पात्रत्व धनम आपनोति और धनात् धर्म तथा सुखम। अर्थात विद्या ददाति विनयम, विद्या हमें विनय देती है और विनय से पात्रता, योग्यता आती है। और जब विनम्रता हो, जब हमारे विनय का उदय हो और योग्यता हो, उस योग्यता से ही धन अर्जित किया जाता है और उस धन से सुख नहीं मिलता। धनात् धर्म, उस धन से जब हम धर्म करते थे तब जाके सुख मिलता था। आज हमारे पास योग्यता भी है, पात्रता भी है, सब कुछ है, उसके बावजूद सुख नहीं है। क्यों नहीं है सुख? उसका कारण है। उसका कारण यह कि हमारी शिक्षा व्यवस्था में हमें आज नैतिक शिक्षा, जो धनात् धर्म, वो धर्म की शिक्षा ही नहीं दी जा रही। हम दिग्भ्रमित होते जा रहे हैं। आज हम डॉक्टर, इंजीनियर, बड़े बड़े उद्योगपति बनाने की फैक्ट्री तो हैं स्कूल कॉलेजों में, किंतु एक मानव बनाने की, मानवता का पाठ सिखाने की कोई फैक्ट्री नहीं है। हम आके सिखा क्या रहे हैं, पढ़ा क्या रहे हैं? कक्षा तीन में और पीएचडी करने के बाद अथवा कोई आईएएस आईपीएस बनने के बाद दोनों में कुछ तो अंतर होना चाहिए स्वभाव में, लेकिन वो स्वभाव में अंतर दिखता नहीं है।
आप कल्पना कीजिए, कक्षा तीन में क्लास में एक बच्चा चोरी करता है कलम की और वो पकड़ा जाता है, क्लास टीचर उसे पकड़ के दंडित करते हैं, कान पकड़ के उठक बैठक लगवाते हैं, बच्चा सॉरी बोलकर बच जाता है और वही बच्चा बड़े होकर और एक दिन वो आईएएस आईपीएस बन जाता है, बड़ा उद्योगपति बन जाता है, बड़ा अभिनेता बन जाता है, बड़े ऊँचे पद की शोभा बढ़ाता है। लेकिन मानव वो आज भी नहीं बना। बचपन में भी चोर था, आज भी चोर है। क्यों? अंतर इतना है कि उस समय कलम चुराया और आज उसी कलम के खरोंच मार के करोड़ों चुरा लेता है, केवल एक साइन मार के। तो चोर तो चोर ही रहा ना। आपने उसे क्या शिक्षा दी, उसे क्या पढ़ाया? इस समय डिप्रेशन का सबसे मूल कारण है दो। पहला कारण है कि जब उसका मन जर, जोरू और ज़मीन, ये हमारे बुज़ुर्ग कह गए, जर यानी संपत्ति धन, जोरू यानी किसी कन्या और स्त्री अथवा ज़मीन यानी संपत्ति, चलाचल संपत्ति, इन तीनों में से किसी एक विषय में जब मन आसक्त हो जाए और वो सोचता कि इसके बिना मैं रह नहीं सकता, बस यही डिप्रेशन का मूल कारण है। अच्छा, कल्पना कीजिए कि इतने बड़े देश के हज़ारों ज़िले में से किसी एक ज़िले में, हज़ारों यूनिवर्सिटी में से किसी एक यूनिवर्सिटी में, हज़ारों स्कूलों में से किसी एक कॉलेज में, एक स्कूल में, एक क्लासरूम में, एक विशेष कक्षा में कुछ बच्चे पढ़ते हैं, तीस चालीस, उनमें से आप भी हैं और आपको किसी कन्या से अथवा किसी पुरुष से प्रेम हो गया, दोनों में आसक्ति हो गई और किसी बात को लेकर दोनों में तनातनी हो गई, मनमुटाव हो गया, तो लगता है कि इसके बिना अब मेरा तो जीवन अधूरा है, मैं क्या करूँ। पर आप ये भूल गए कि इस कक्ष से बाहर एक सतरंगी दुनिया है। केवल एक ही लड़का, एक ही लड़की इस दुनिया में सबसे सुंदर हो सकते हैं क्या? ये पूरा ब्रह्मांड सतरंगी है। जब तक आपका मन ये स्वीकार नहीं करेगा कि जो चला गया अच्छा हुआ, ये मेरे योग्य नहीं था अथवा नहीं थी, मुझे इससे अधिक और अधिक मिलेगा, जब तक आपका मन ये एक्सेप्ट नहीं करेगा तब तक आप इस आसक्ति के बंधन से, इस डिप्रेशन के बंधन से निकल नहीं पाएँगे। हमारा ये स्वाभाविक मानवीय लक्षण, हम जहाँ जाते हैं वहीं पर हमें लगता है कि आहा ये अच्छा। आप होटल में जाते हैं, सुंदर सा कमरा देखते लगता है कि आहा ये कमरा बहुत अच्छा है, लेकिन उससे और अधिक जाते हैं, फाइव स्टार में लगता है वो अच्छा, सेवन स्टार में जाओ वो अच्छा, और यदि कोई अधिक स्टार वाले में जाओ तो वो अच्छा। तो ये मानव का एक स्वाभाविक लक्षण है। पर हम जो इन्फेचुएशन होता है, क्षणिक जो आसक्ति होती है, उस आसक्ति में व्यक्ति हताश, उदास, निराश हो जाता है। उसको लगता है कि बस या तो नशे में डूब जाओ या फांसी का फंदा लगा के और इस धरती को विदा करके चले जाओ। आपको पता है इस धरती का सबसे कमजोर, सबसे कायर व्यक्ति कौन है? इस धरती का सबसे कायर व्यक्ति वो है जो सुसाइड करता है, जो आत्महत्या करता है। क्यों? वो सोचता है कि मैं तो जीवन लीला समाप्त करके जा रहा हूं, पर वो इतना स्वार्थी, इतना सेल्फिश, इतना डरपोक, इतना कायर है वो ये नहीं सोचता कि मेरे जाने के बाद मेरी माँ का क्या होगा, मेरे पिता का क्या होगा, मेरी बहनों का क्या होगा, मेरे भाई का क्या होगा, मेरे चाचा, मेरे मामा, मेरे पूरा परिवार, मेरे मित्रों का क्या होगा। नहीं समझता है, केवल अपने स्वार्थ में चला गया। इसलिए इस समस्या से निजात पाने का मैं आपको दो तीन, उसका एक बड़ा सुंदर उपाय, वो भी आज ही मैंने सुनने को मिला समाचार में। एक सुखद समाचार भी मिला, एक दुखद समाचार। दुखद समाचार तो आपने सुना, सुखद समाचार यह कि अमेरिकी एक सांसद है जो भारतीय मूल की सांसद है, जिसका नाम है तुलसी गबार्ड। इस महिला ने कहा, जीवन में कितनी भी बड़ी से बड़ी समस्या का समाधान यदि है तो एकमात्र श्रीमद् भगवत गीता में। तो डिप्रेशन से बचने का यदि कोई समाधान है तो श्रीमद् भगवत गीता में है। और उस समाधान के लिए छठवें अध्याय का तीसवां श्लोक मैं पुनः दोहरा रहा हूं, छठवें अध्याय का तीसवां श्लोक, यो मां पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्याहं न प्रणश्यामि स च मे न प्रणश्यति। यो मां पश्यति सर्वत्र, भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, जो सर्वत्र मेरा दर्शन करता है, सर्वं च मयि पश्यति, मैं भी उसको सर्वत्र दर्शन करता हूं, और वह तस्याहं न प्रणश्यामि, वह मेरी दृष्टि से कभी अदृश्य नहीं होता और मैं उसके लिए अदृश्य नहीं होता। इसका मतलब जो डिप्रेस्ड व्यक्ति है वो सोचता है कि मैं अकेला हो गया, इस दुनिया में मेरा कोई नहीं है। वो भूल गया कि आनंद का महासागर, आनंद की हिलोरें तो हमारे अंतःकरण में भीतर श्री कृष्ण भगवान श्री राम बैठे हैं, राघव हमारे आत्मा के रूप में भीतर बैठे हैं वो, लेकिन उसकी, उस आनंद की अनुभूति वो करता नहीं है। क्यों? उसने अपना माना नहीं है, इसलिए नहीं करता। यदि एक बार उस परमात्मा को आंखें बंद कर ले, केवल अंतर्मुखी हो जाए, जो बाहर की दुनिया आपको दुख दे रही है, अरे वो तो दुख का, दुख का घर ही है। दुख, अरे मामुपेत्य पुनर्जन्म दुखालयम अशाश्वतम। श्रीमद् भगवत गीता में आठवें अध्याय के पंद्रहवें श्लोक में कहा कि माम उपेत्य पुनर्जन्म दुखालयम अशाश्वतम। ये पृथ्वी, ये धरती, ये तो दुखों का आलय है, ये दुखों का घर है और अशाश्वतम है, प्रतिक्षण बदलने वाला, रंग बदलने वाला हर घड़ी। तो इस रंग बदलने वाली दुनिया को अपना मन, अपना दिल सौंप कर उसके अधीन होके क्यों फांसी को गले लगाओ, क्यों आप मरने पर उतारू हो रहे हो भाई मेरे? आप तो सोचो मामुपेत्य पुनर्जन्म, भगवान कहते हैं जो मेरी शरण में आ गया, श्री कृष्ण कह रहे जो मेरे शरण में नेत्र बंद करके देख, मैं तेरे हृदय में बैठ के मुस्कुरा रहा हूं, मेरे मुस्कुराते हुए चेहरे को देख, मुझसे एक बार संबंध जोड़, मैं तो दोनों हाथ बढ़ाए खड़ा हूं, पर तू यदि एक बार मुस्कुरा कर कह दे कि तू मेरा मैं तेरा, और फिर देख, पर एक दिन में तो नहीं होता, अभ्यास करो, दो चार दिन नेत्र बंद करके आप गीता में कितना सुंदर उपाय बताया, नासिका के अग्रभाग का ध्यान करो और ध्यान करते हुए धीरे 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 नेत्र बंद करके आज्ञा चक्र में ध्यान लगाओ, और आज्ञा चक्र को ध्यान लगाते लगाते धीरे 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 जब आप उस तेज ज्योति के रूप में भगवान का दर्शन, उस आत्म ज्योति का दर्शन करते हो, तो धीरे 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 आज्ञा चक्र एक्टिवेट होने लगता है। वो जो परमानंद की अनुभूति है, ये तो गूंगे को मिठाई खिलाने के समान है, मैं क्या बताऊँ? आप करके देखिए, जब आपको लगे इस संसार में कोई मेरा नहीं तो एकांत में डूब जाओ उस आनंद में। आपको लगे संसार से मुझे वास्ता नहीं है, और आप देखना भगवान आपके लिए क्रांति का द्वार, आनंद का द्वार खोल देगा। श्री राम ने ऐसा ही किया। बाली को मारकर सुग्रीव जब भूल गया भगवान श्री राम को, तो प्रभु श्री राम ने चार महीना चार महीना एकांतवास किया, चातुर्मास में साधना की प्रभु किष्किंधा में। मैं उस स्थान में गया हूं जहां भगवान श्री राम ने बैठकर तपस्या की। पूरे ब्रह्मांड में भगवान श्री राम तपस्वी के रूप में यदि कहीं विराजमान है तो किष्किंधा में है। आजकल जिसे हॉस्पिटल कहते हैं, आप कभी दर्शन कीजिएगा ऑनलाइन नहीं तो। श्री राम ने भी ऐसे ही किया। जीवन में कभी आप कभी कल्पना करो, चौदह वर्ष के लिए वन में चले गए, राजगद्दी, राज सिंहासन, राज तिलक होते होते सब कुछ छूट गया, पर भगवान वन में गए। एक बात और विशेष बात कि डिप्रेशन वाले व्यक्ति को अकेला मत छोड़ना। भगवान अकेले नहीं गए, मां जानकी साथ में थी, लक्ष्मण साथ में थे। तो इसी प्रकार घर में यदि आपको लगे कि कोई नौजवान डिप्रेशन में, कोई बेटी डिप्रेशन में, तो उसको अकेले मत छोड़िए, उसके साथ बैठिए, उससे बातें कीजिए, उसको हंसाइए, उसको गुदगुदाइए, अच्छी अच्छी बातें उससे कीजिए, उसको समझाइए। और उसके बाद केवल श्री राम ही क्यों, किसका जीवन ध्रुव को देख लिए, छोटा सा पांच साल का बच्चा हताश उदास निराश होकर पिताजी के गोद में बैठना चाह, नहीं बैठने दिया। बीमाता ने परित्याग किया, सगी माता ने कहा तू आया क्यों, तू वन में चला जा। और वन में अकेला निकल गया भगवान को प्रकट करने के लिए। और जब निकला तो नारद जैसे सदगुरु मिले और उन्होंने उसको मंत्र दिया, उसका जाप किया। मधुबन में उन्होंने एक, एक चरण पर खड़े होकर उन्होंने ओम नमो भगवते वासुदेवाय जाप किया, तपस्या के माध्यम से नारायण को प्रकट कर लिया। पांच साल के बच्चे ने प्रहलाद को देख लीजिए, है, बंद कमरे में उसके पिता हिरण्यकश्यप ने बंद कर दिया, तो क्या वो डिप्रेशन में मर गया? पर उसकी दृष्टि में सर्वत्र भगवान का दर्शन अपने भीतर भी है और बाहर भी है, अंतर बहिरवस्थितम, दोनों जगह दर्शन किया। और यही कारण है कि वो सद्बुद्धि, जब हम तपस्या करते तो आपको मालूम है भगवान हमें क्या देते हैं? दस दस, दसवें अध्याय का दसवां श्लोक, भगवान श्री कृष्ण बहुत अधिक प्रसन्न होते हैं तो क्या देते हैं? तेषाम सतत युक्तानाम भजताम प्रीति पूर्वकम, जो मुझे प्रीति के साथ आनंद के साथ भजता, ददामी बुद्धि योगम तम ये न मामुपयांति ते, मैं उसे बुद्धि देता हूं, सद्बुद्धि। तो इसलिए सद्बुद्धि प्राप्त करने के लिए जब डिप्रेशन में आ जाए तो एकांत में बैठकर आप तप करें, साधना करें, उस कृष्ण से संबंध जोड़े, कृष्ण के निमित्त कर्म करें। आप बोले संसार के लिए मैंने बहुत कुछ किया, अब मैं चार महीना 120 दिन आप बिता दीजिए। नारद जी कहते हैं सुखांतरम दुखम दुखांतरम सुखम, अगर आज सुख है तो कल दुख अवश्य आएगा, और अगर आज दुख है तो ये दुख भी सदा रहने वाला नहीं है। जैसे आजकल कोरोना चल रहा है तो आपको क्या लगता है बारह महीने कोरोना महामारी? नहीं नहीं, ये दो चार छह महीने की बात है, उसके बाद वही सुखद दिन, वही आनंद के दिन फिर आएंगे, फिर आप धन कमाइएगा, फिर वही भीड़ और फिर वही सब आनंद, सब कुछ शुरू हो जाएगा। तो इसलिए जब सुख नहीं टिकता तो दुख कैसे टिकेगा?
दुखालयम अशाश्वतम, ये संसार तो अशाश्वत है। इसलिए आप तेषाम सतत युक्ता नाम भजताम, इसलिए श्री कृष्ण को भजिए। अरे नशा करनी हो, अगर आत्महत्या ही करनी हो तो किसी शायर ने कितना सुंदर कहा कि नशा ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए। नशा ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए, लेकिन शराबी नहीं, बेखुदी के लिए। अरे कन्हैया की मस्त निगाहों में डूबना प्यारे, अगर मरना हो तो कन्हैया की मस्त निगाहों में डूबना प्यारे, बड़ा ही हसीन समुद्र है खुदकुशी के लिए। अगर आपको खुदकुशी करनी है तो रस्सी से नहीं, मेरे गोविंद के नेत्रों में डूब के करो ना। और ऐसा आनंद का महासागर मेरे कृष्ण के जब उन नेत्रों में डूबोगे तो उनकी वो रूप माधुरी, वेणु माधुरी और उनकी जो लीला माधुरी में आप अपना सारा रोग, शोक, भय, दुख सब पीछे छोड़ दे। अरे महाभारत के पांडवों को याद कीजिए। पांडवों के जीवन में कितना कष्ट, वर्णावर्त जब गए तो लाक्षा गृह में पाँचों को आग लगा दी और पाँचों गुप्त द्वार से वन में कितने दिन वनवास में काटे। उसके बाद जब लौट कर आए तो दोबारा फिर बारह साल का वनवास और एक साल का अज्ञातवास। अरे जो सूर्य की गति रोक दे, वायु की गति रोक दे भीमसेन, ऐसे बड़े बड़े महावीर घास पर ज़मीन पर लेटे हैं। इन पाँचों महावीरों ने कितना कष्ट पाया। छत्रपति शिवाजी, महाराणा प्रताप, हम इनकी कथाएँ सुनते हैं, घास की रोटियाँ खाकर इस राष्ट्र के लिए लड़े। और हम हम क्या कर रहे हैं? हम अपने स्वार्थ की सिद्धि के लिए मृत्यु को गले लगा रहे हैं, हैं? दो नायक, आजकल एक आपने सुना बॉलीवुड का नायक है जिसका नाम है सोनू सूद, जिसने हज़ारों मजदूरों को उनके घरों तक पहुँचाया। और एक आज का ये नौजवान जो अपने सुख की पूर्ति में बाधा अथवा अपने कामना की पूर्ति में बाधा में डिप्रेशन में उसने जीवन समाप्त कर दिया और वो लाखों लोग उसे दुआ दे रहे हैं। दोनों में अंतर देखिए, एक अपने लिए जी रहा है, एक जगत के लिए जी रहा है। इसीलिए जो जगत के लिए जीता है, ये शरीर केवल अपने लिए थोड़ी मिला है। हुँ? ध्यान दीजिएगा, जब हमारा मन ये कहता ना मैं अपने लिए जीऊं, हम उसी दिन डिप्रेशन में आ जाते हैं। और जाको प्रभु दारुण दुख देही, ताकि मति पहले हर ले। भगवान जिसे दुख देते हैं ना, सबसे पहले उसकी मति हरण कर लेते हैं। और मति हमारी हरण हो गई, पता कैसे चलेगा मति किसकी मारी गई? जब व्यक्ति केवल व्यष्टिकृत भावना अपने लिए सोचता है, बस मैं कमाऊं, मैं खाऊं, मैं आगे बढ़ूं, सब कुछ मुझे सम्मान मिले, ये भावना आते ही हम डिप्रेशन में आ जाते हैं उसी दिन। और जिस दिन आदमी समष्टिकृत सोचने लगता है, सर्वे भवन्तु सुखिनः, कि सबका कल्याण हो, उसी दिन वह आनंद के सागर में गोते लगाता है। हुँ?
परहित बस जिनके मन माही, तिन कहा जग दुर्लभ कछु नाही। उनके लिए संसार में कुछ भी दुर्लभ नहीं है, जो जगत के लिए कार्य करता है। तो मेरे भाइयों बहनों, भगवान के नाम का आश्रय लीजिए, भगवान से संबंध जोड़िए और इस डिप्रेशन को बाय बाय बोल दीजिए और भगवान का प्रेम से नाम लीजिए। हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे, जय जय श्री राधे।